वादा ये किया था भारतीय जनता पार्टी ने कि जो युवा कहेंगे वो करेंगे।
हम्म।
तो युवाओं ने तो नहीं कहा कि हम दंगा करेंगे।
क्या पता चला है कि जैसे कि अभी ये भाजपा है, मुलायम सिंह की पार्टी है, हमने सुना है कि इनमें आपस में आपस में गठबंधन हो गया है।
जी।
डेढ़ सौ इंटू पाँच, आप लगाइए साढ़े सात सौ मुस्लिम लोग, मुस्लिम एक साथ बसपा ज्वाइन कर रहे हैं।
तकरीबन डेढ़ सौ, दो सौ लगभग परिवार हमारे साथ जो जुड़े हैं, वो सारे ही इस बात के लिए हमारे साथ हैं कि हम बहन जी के साथ मिलकर उनके आगे पार्टी को उनकी आवाज़ बनना चाहते हैं।
जी।
ये झटका है इस दिल्ली की सरकार को, जो दिल्ली सरकार ने हमारे लोगों को मरवाया और दिल्ली पुलिस की तारीफ़ की।
ये जो मसला ना बिजली, पानी, ये सब, ये कोई मैटर नहीं रखा था। जब आदमी की तनख्वाह या उसका रोज़गार इतना अच्छा होगा कि वो लाख रुपए महीने कमाएगा, पचास हज़ार रुपये महीने कमाएगा तो वो दो चार पाँच सात हज़ार रुपये बिजली के बिल भी दे देगा और अपने घर की सड़क भी अपने आप ठीक करा लेगा।
जी जी। बिल्कुल।
दिल्ली में दंगे होते रहे, तीन दिन बाद हमारे देश, दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं वो आकर बोलते हैं, दिल्ली पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया।
दोस्तों आज मैं हूँ मुस्तफ़ाबाद में जहाँ पर इरफान खान जी मेरे साथ हैं और आज एक बड़ी घोषणा की बात सुनने में आई थी इसीलिए मैं यहाँ पर पहुँचा हूँ। जानने की कोशिश करेंगे कि इरफान भाई से कि आज की क्या घोषणा करना चाह रहे हैं और क्या ऐसी चीज़ है जिसके लिए हमें यहाँ तक पहुँचना पड़ा। सर आपका आ, मीडिया में बहुत बहुत स्वागत है। मैं सर ये जानना चाहूँगा कि आपकी क्या ऐसी घोषणा है जो आप लोगों तक वो बात पहुँचाना चाहते हैं?
देखिए सर, मैं जनशोषित समाज पार्टी का युवा अध्यक्ष रहा हूँ।
जी।
मानव सेवा संगठन का भी उसमें मेरा अच्छा खासी उसमें जो मेरा पद रहा है।
जी।
और मैंने आज बहन जी की नीतियों से प्रभावित होकर आज मैंने ये फ़ैसला किया है कि मैं बहन जी के साथ में कदम से कदम बढ़ाकर, कंधे से कंधा मिलाकर उनके साथ उनकी नीतियों से प्रभावित होकर मैं उसके साथ चलना चाहता हूँ।
जी। चलना चाहते हैं वोट वोट डालना चाहते हैं या पार्टी में जुड़ना चाहते हैं क्या चीज़ है?
देखिए सर, हमारे लगभग आप ये मानिए मुस्लिम समाज के अंदर बहुत अच्छी पहचान है और तकरीबन डेढ़ सौ, दो सौ लगभग परिवार हमारे साथ जो जुड़े हैं, वो सारे ही इस बात के लिए हमारे साथ हैं कि हम बहन जी के साथ मिलकर उनके आगे पार्टी को उनकी आवाज़ बनना चाहते हैं।
जी। जी। जी पार्टी की आवाज़ बनना चाहते हैं आप पार्टी में ज्वाइन करेंगे आप लोग सब लोग।
ज्वाइन करना चाहते हैं सर हाँ जी सर, उसके साथ ज्वाइन।
तो आपके साथ साथ डेढ़ सौ परिवार और ज्वाइन करेंगे।
जी सर, बिल्कुल। हम बहन जी के साथ हमेशा साथ खड़े रहेंगे और इस बात का हम वा, उनको वादा दिलाते हैं कि जितने भी मुस्लिम समाज के लोग हैं, इस बार हम दिल्ली से भी उनकी सीट सौ परसेंट निकालने की पूरी कोशिश करेंगे।
जी। सर आखिर BSP ही क्यों? क्योंकि यहाँ पर आम आदमी पार्टी का भी अच्छा खासा दमखम चल रहा है कांग्रेस का भी चल रहा है बीजेपी का भी चल रहा है तो BSP ही क्यों? और अदर पार्टी क्यों नहीं?
देखिए देखिए सर, असल में क्या है कि कुछ लोग अभी तक आप देख ही रहे हैं कि क्या इनके हालात बने हुए हैं, लेकिन हम इससे प्रभावित हैं। ये दलित और मुस्लिम का जो उन्होंने जो सिस्टम बनाया है, हम उससे बहुत प्रभावित हैं।
जी।
हम ये चाहते हैं कि हम दलित और मुस्लिम मिलकर साथ कंधे से कंधा मिलाकर हम अपनी पार्टी को, अपने परिवार को अपने तरीके से, अपने सिस्टम से हम साथ रहें, साथ चलें।
क्या क्या ये दो जो आप कह रहे हैं मुस्लिम और दलित जो है, ये मिलकर के आपको बहुमत दिला सकेंगे?
देखिए सर, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे और मुझे पक्का यकीन भी है कि हम साथ रहेंगे तो आगे तक भी इसमें कुछ ना कुछ करके ही सीट निकालेंगे।
जी।
जी।
तो आपका आगे इलेक्शन अगर आपको लड़वाने के लिए दिया जाए, बहन जी का आशीर्वाद आपको मिल जाए पार्टी ज्वाइन होने के बाद, तो क्या आप इलेक्शन भी फाइट कर सकते हैं?
देखिए सर, अभी तक तो ऐसा कुछ मुझे लगा नहीं कि मैं इलेक्शन लड़ूं, लेकिन यह है कि मैं उनके साथ हमेशा कंधे से कंधा मिला करके चलना चाहता हूँ।
जी बिल्कुल, कंधे से कंधा मिलाकर के चलना चाहते हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहन जी की जो यूपी में और प्रदेशों में भी जो काम रहे हैं वो एक बहुत ही सराहनीय काम रहे हैं और बहुत ज़बरदस्त रहे हैं। मेरे साथ एडवोकेट जगदीश जी भी हैं जो उत्तर पूर्वी लोकसभा के कोऑर्डिनेटर भी हैं। सर मैं आपसे भी जा, जानना चाहूँगा, आप दिन प्रतिदिन लोगों को जुड़वा रहे हैं और बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग काम कर रहे हैं, क्या लगता है कि इस बार आपके निगम की सीटें जो है और मेयर भी आप ही का ही होगा?
बहुत बहुत शुक्रिया आपके चैनल का और you TV top eighteen. Milinder जी, आपने सवाल बड़ा अच्छा किया। मेरे भाई इरफान भाई ने एक बात बहुत अच्छी की, आपने उसको शायद प्रिंट आउट नोटिस नहीं किया।
जी।
डेढ़ सौ परिवार के साथ मेरे भाई बसपा ज्वाइन कर रहे हैं और पार्टी कार्यालय जाकर, सबसे बड़ी बात बता रहा हूँ, डेढ़ सौ इंटू पाँच आप लगाइए, साढ़े सात सौ मुस्लिम लोग, मुस्लिम एक साथ बसपा ज्वाइन कर रहे हैं। ये झटका है इस दिल्ली की सरकार को, जो दिल्ली सरकार ने हमारे लोगों को मरवाया और दिल्ली पुलिस की तारीफ़ की। तीन दिन के बाद दंग, इस दिल्ली में दंगे होते रहे। तीन दिन बाद हमारे देश दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं वो आकर बोलते हैं दिल्ली पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया। अगर दिल्ली पुलिस ने अच्छा काम किया तो बताइए कि मुस्लिम समाज के जो इतने सारे लोग मिले मरे, उनके ऊपर जो मरे उनके लिए आपने क्या किया है? ये सब आपका ढोंग है। मुस्लिम समाज समझ गया है कि सिर्फ हमारा इस्तेमाल किया जा रहा है, भागीदारी नहीं दी जा रही।
जी।
उत्तर प्रदेश में इरफान भाई ने एक बात अच्छी कही कि मैं बहन जी के कंधे से कंधा मिलाकर काम करना चाहता हूँ। मैं आश्वस्त करता हूँ इरफान भाई को कि दिल से इस पार्टी का सम्मान, इस पार्टी में आपको दिल से सम्मान मिलेगा।
जी।
उत्तर प्रदेश में भी, उत्तर प्रदेश में भी प्रॉपर तरीके से हमने आपको सम्मान देने का काम किया है।
जी।
मुस्लिम समाज को 105 टिकट बहन जी ने पहले बार में दिए थे, 100 टिकट आप बहन जी ने दूसरी बार दिए थे और बहन जी ने 18-18 मंत्रालय एक एक व्यक्ति को दिए और छप्पन मंत्री बनाए थे, छप्पन विधायक जीते।
जी हाँ। जी। जी।
ये सम्मान होता है मुस्लिम समाज का, हमने कंधे से कंधा मिला के दिया। और मैं आपके मीडिया के माध्यम से कह देना चाहता हूँ, ये घोषणा कर देना चाहता हूँ, ये पूरा देश मुस्लिम समाज के योगदान को चुका नहीं सकता है।
जी।
मैं बड़े खुले मन से लोकसभा प्रभारी बसपा इस बात के खुले तौर पर ऐलान कर कर ये बात कह देना चाहता हूँ, मुस्लिम समाज का ऋण नहीं चुका सकते भारत। क्यों? क्योंकि मुस्लिम लीग पार्टी जो पश्चिम बंगाल से थी, वो सीट को खाली कर कर परम पूज्य बोधिसत्व बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को लोकसभा में भेजने का काम किया, राज्यसभा भेजने का काम किया और इस देश का कानून बनाया गया।
जी।
अक्सर लोग बरगलाने की बात करते हैं। आपके मैं मीडियम, आपके चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूँ उन लोगों को जो ये कहते हैं, मनुवादी विचारधारा के लोग ये कहते हैं कि हम क्या संविधान को मानते हैं या कुरान को मानते हैं। कुरान में स्पष्ट किया है जिस देश में रहते हैं उस देश के कानून को ऊपर मानो, और इस देश का कानून कहता है कि आप टोपी लगाओ, दाढ़ी बढ़ाओ और सम्मान के साथ अपने धर्म का पालन करो, तो कहीं कंट्रोडिक्शन नहीं है। आज इन भाइयों को ये समझ में आ गया है कि हमारा शोषण हुआ है, दोहन हुआ है। शोषण नहीं होगा, दोहन नहीं होगा। हम बराबर की भागीदारी देना चाहते हैं, जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
और मैं कह देना चाहता हूँ इरफान भाई, मैं आपको आश्वस्त करता हूँ कि आप अगर यहाँ से किसी को चुनाव लड़ाएंगे तो पार्टी का नहीं होगा, आपके बीच का आदमी होगा। पार्टी उसे चुनाव लड़ाएगी, सिम्मा सिंबल देगी, सम्मान देगी और आप उसे जिताओ और अपने क्षेत्र का और अपना काम कराओ। बहन जी की यही नीति है, बहन जी का यही काम है।
जी बिल्कुल, बहन जी का तो यही काम है। अभी वकील साहब ये बता रहे थे कि डेढ़ सौ परिवार हैं और डेढ़ सौ परिवार के इंटू फाइव करते हैं तो साढ़े सात सौ बैठते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो क्या साढ़े सात सौ लोग जो हैं वो पूरी दिल्ली से हैं या आप ही की वार्ड से हैं?
देखिए सर, ये तो अभी तक तो हमारे वार्ड की बात चल रही है, अभी तक तो हमने आगे तक कोई बात ही नहीं रखी है।
जी। जी।
लेकिन अभी देखो वक्त आते ही, जिस वक्त हम वहाँ राष्ट्रीय कार्यालय पर पहुँचेंगे उस वक्त लोग जनाधार भी देखेंगे हमारा।
जी जी। तो जनाधार जो आप दिखाना चाह रहे हैं वो कौन सी डेट आपने फिक्स की है?
देखिए सर, अभी डेट कोई फिक्स नहीं है, बाकी जैसे ही हमें कोई मैसेज मिलेगा इंशाल्लाह हम वहीं मिलेंगे राष्ट्रीय पार्टी कार्यालय पर।
जी बिल्कुल। मैं शाहनवाज साहब भी हैं मेरे साथ और मैं उनसे भी जानना चाहूँगा कि BSP में क्या आप भी ज्वाइन करना चाहेंगे?
जी बिल्कुल ज्वाइन करना चाहूँगा।
जी। क्यों?
वजह इसकी वजह यह है मेरे दोस्त के एक चीज़ होती है सरकार बनानी और एक चीज़ होती है सरकार चलानी।
आखिर क्यों? जी। जी।
मेरा ये मानना है कि बहन जी के अलावा उत्तर प्रदेश में कोई सरकार चलानी नहीं जानता।
जी।
ये सारे जितने अधिकारी बहन जी के टाइम पे भी होते हैं, बिल्कुल ठीक काम करते हैं टनाटन।
कोई टेंशन नहीं होती। पुलिस भी बहन जी के टाइम पे होती है, डीएम भी बहन जी के टाइम पे होते हैं, एसडीएम भी बहन जी के टाइम पे होते हैं, मगर सब बिल्कुल अपने चाक चौबंद काम करते हैं।
हम्म।
ना कोई सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करता, ना कोई किसी के साथ पक्षपात करता। अगर किसी के साथ कोई अत्याचार या जुल्म होता उसे तुरंत गिरफ्तार करके सज़ा दी जाती।
जी।
आज की गवर्नमेंट सरकार का आप हाल देख लीजिए कि दो आदमियों का बेड़ा सबसे ज़्यादा गर्क कर रखा, दलितों का और मुस्लिमों का, कि इन्हीं के साथ रेप भी होते हैं, इन्हीं की दाढ़ियाँ भी नोची जाती, इन्हीं के मर्डर भी होते हैं, इन्हीं के साथ सब कुछ होता।
जी। जी।
और जब भी रिपोर्ट लिखाने जाते हैं तो मना कर दिया जाता कि भाई आप जाइए, केस को वापस ले लीजिए।
जी।
इसलिए बहन जी का जो शासन है वो इतना फर्स्ट क्लास और बेहतरीन होता है कि बहन जी किसी को रियायत नहीं देती।
जी।
बिल्कुल शासन चलाना यूपी में बहन जी के अलावा कोई नहीं जानता।
जी। अब दिल्ली की बारी आ रही है तो दिल्ली में भी आप चाहेंगे कि बहन जी की गवर्नमेंट बने?
जी मैं तो ये चाहता हूँ कि केंद्र में बहन जी प्राइम पीएम बने, तब देश का भला होगा।
जी। तो पीएम बनने से भी और ज़्यादा अच्छी तरीके से वो रहेंगी।
अगर पूरे पूरे देश के दलित और मुस्लिम एक हो जाएं तो बहन जी को पीएम बनने से कोई नहीं रोक सकता।
जी।
और मेरी सारे अपने दलित और मुस्लिम भाइयों से अपील करता हूँ मैं आपके चैनल के माध्यम से कि मेरे भाई ये वक्त ऐसा आ गया है अब कि हम अगर एक नहीं हुए तो ये हमारा नुकसान बहुत बड़ा हो जाएगा। इसलिए अगर देश को बचाना और देश को तरक्की के रास्ते पर लाना तो हमें बहन जी के साथ जाना पड़ेगा।
अच्छा, अगर दिल्ली में आप, आपकी पार्टी आम आदमी, आपकी अपनी पार्टी जो है वो भी आई हुई है और वो आपको बिजली भी फ्री दे रही है, पानी भी फ्री दे रही है, क्या आपको बिजली और पानी फ्री नहीं चाहिए?
देखिए ऐसे ही तो हमारे पैसे हमें लौटाए जा रहे हैं ना, इसमें कौन सी नई बात हो गई?
अच्छा।
भाई तो हमारे पैसे हमें लौटा दिए, क्या परेशानी है इसमें?
हम्म।
कुछ नया तो है नहीं।
एक चीज़।
क्योंकि दिल्ली में अगर बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ती है तो भरपूर लड़ाएंगे। और ये जो मसला ना बिजली पानी ये सब, ये कोई मैटर नहीं रखा था। जब आदमी की तनख्वाह या उसका रोज़गार इतना अच्छा होगा कि वो लाख रुपए महीने कमाएगा, पचास हज़ार रुपये महीने कमाएगा, तो वो दो चार पाँच सात हज़ार रुपये बिजली के बिल भी दे देगा और अपने घर की सड़क भी अपने आप ठीक करा लेगा।
जी जी। बिल्कुल।
अब उस पर रोज़गार नहीं है, उसे पेट में खाने के लिए नहीं है, वो अच्छी सड़क पर चल के क्या करेगा?
बहुत बढ़िया।
यूपी के चालीस साठ परसेंट नौजवान बेरोज़गार हैं, इसके लिए कोई नहीं सोचता, बल्कि उनका भविष्य ख़राब करने के लिए उनके हाथ में एक नारा दे दिया कि ऐसा करो ऐसा करो ताकि ये क्रिमिनल बने।
हम्म। अपराधी बने।
वादा ये किया गया था, वादा ये किया था भारतीय जनता पार्टी ने कि जो युवा कहेंगे वो करेंगे, तो युवाओं ने तो नहीं कहा कि हम दंगा करेंगे।
हम्म। वैकेंसियाँ तो खाली पड़ी हैं सारी।
वैकेंसी तो लाखों खाली पड़ी हैं, क्यों आप उनमें तैनात नहीं करते कि नौकरियां नहीं हैं?
जी।
आप तमाम चीज़ों का प्राइवेटाइजेशन करते चले जा रहे हैं। क्या होगा, जिस आदमी की पचास हज़ार तनख्वाह थी उसकी तनख्वाह तीस हज़ार हो जाएगी, वरना प्राइवेट वाला कह देगा मालिक सही है आप घर जाइए, आपने तीस हज़ार में करनी करिए, उसका क्या होगा? तो ये बजाय नौकरियाँ घटने के बढ़ने के और घटाई जा रही हैं, ये कोई विकास थोड़ा ही है।
जी।
इन्हीं तमाम बातों से तंग आकर और तमाम देश को देख करके हाँ देश हमारा किस रास्ते पे जा रहा है। बहन जी का आना यूपी में बहुत ज़रूरी है और पूरी पूरी कोशिश करेंगे।
जी बिल्कुल, पूरी पूरी कोशिश करेंगे और बहन जी का आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है क्योंकि शोषण जो है वो वर्तमान पार्टी जो है वो बहुत ज़्यादा कर रही है। मैं इरफान भाई से दोबारा से बात करना चाहूँगा। इरफान भाई, दिल्ली के साथ साथ यूपी के लिए क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अभी तक जैसे कि हमें इस बात का पता चला है कि जैसे कि अभी ये भाजपा है और मुलायम सिंह की पार्टी है, हमने सुना है कि इनमें आपस में आपस में इनमें आपस में गठबंधन हो गया है।
जी।
तो इसी वजह से मैं सभी लोगों से अपील करना चाहता हूँ, सभी मुस्लिम और दलित भाइयों से अपील करना चाहता हूँ कि बहन जी के साथ कदम से कदम मिलाकर और आप उनको ज़्यादा से ज़्यादा वोटों से जिताएँ और जितनी भी कोशिश हो सकेगी उससे भी कहीं ज़्यादा करने की कोशिश करें।
जी बिल्कुल। तो आप यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि एसपी और बीजेपी का, यानी भारतीय जनता पार्टी का और समाजवादी पार्टी का विलय हो चुका है, गठबंधन हो चुका है, इसलिए बहन जी के हाथ मजबूत किए जाएं।
हाँ जी बिल्कुल बहन जी।
पर औपचारिकता तो अभी कोई आई नहीं है, ऐसी कोई घोषणा तो हुई नहीं है।
देखिए सर, ये तो सब अंडरग्राउंड बातें हैं, लेकिन ये तो दुनिया जानती है, हम भी जानते हैं और आम जनता है वो सब जानती है, बहुत बेवकूफ़ बना चुके।
जी जी
अब हमें लगता है कि अब इनके बस की नहीं है और इससे भी ज़्यादा बेवकूफ़ हम लोग बन जाएं। ये।
जी बिल्कुल। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि दिल्ली में जो है वो बहुमत जो है वो BSP का बढ़ता जा रहा है और जितने भी लोग हैं, मुस्लिम हैं, दलित हैं, अदर कास्ट के भी लोग भी जो हैं, वो लोग सभी लोग जो हैं वो BSP को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, क्योंकि बहन जी का जो शासन you UP में रहा वो शासन बहुत ज़बरदस्त और देखने लायक था और न्यायकारी उन्होंने शासन किया और उनके शासन में कोई भी अधिकारी चुपचाप अपनी मनमानी नहीं कर पाया, अप टू डेट रहे सब लोग और जिसको जो भी जिसकी गलती थी उसको पनिशमेंट भी मिला। यही इसी तरीके का शासन पूरे देश में होना चाहिए। इसीलिए बहन जी को दोबारा से सीएम और 2024 में जो पीएम का इलेक्शन होने वाला है उनको पीएम बनाने के लिए यहाँ पर सभी लोग लगे हुए हैं। मुस्तफ़ाबाद से मैं मिलिंद्र गौतम, यु टीवी और टॉप 85 से।